C.I.E.T. N.C.E.R.T. Presidents Trilingual Dictionary of History for Schools इतिहास, विद्ध्यालेओं के लिए त्रिभाशी शब्द कोश तारीख की लुगत, स्कूलों के लिए, सहलसानी Letter D, Index, Word and Page Number दफ्तर, Page 36 दाग, Page 36 दाम्यो, Page 36 दक्कनी, Page 37 दक्षनपथ, Page 37 दलित, Page 37 दामिने कोह, Page 38 दर्गा, Page 38 दाकेज, Page 38 दासाज, Page 39 देफोरेस्टेशन, Page 39 देघ, Page 39 दोनेरियस, Page 40 दस्पोटिस्म, Page 40 धम्म महमत्त, धर्म महमात्र, Page 40 धर्म, Page 41 धर्मसाल, धर्मसाला, Page 41 दिगंबर, Page 41 दिनार, Page 42 डारेक्ट आक्षन दे, Page 42 दिवान, दिवाने आला, Page 42 दिवानी, Page 43 दिवाने आम, Page 43 दोचाला, Page 43 दोट्रिन अफ्लाप्स, Page 44 दिवाने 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 दिव प्रिफ्देटर इस पर्शन तर्श पर्षिह विज रफ्टिश्ट और बांट बुखलेट और रजिस्ट इन आफूसूंग। इस विजर रजिए इन आफिसूंग। इस टूर्जिए अरृग्ट विजिक विप्टेर्ण दूर। युजिक विज रूजूंग। इस 5th century BCE. In medieval India, the term came to be widely used for bundles, official papers or volumes of a book such as Ayiniyagbari, which consists of five daftars i.e. volumes. Apart from this, the office of the diwan where official records used to be kept was also known as the daftar. Daftar Farsi bhaasha के इस शब्द का तातपर्य कार्यालेयों में प्रयोग की जाने वाली सिली हुई या जिल्द बंद पुस्तिका या रजिस्टर से है ये शब्द मूल रूप से युनानी भाषा के शब्द डिप्थेरा से निकला है जिसका अर्थ है खाल आगे चलकर इस शब्द का प्रयोग पिपाइरस विक्ष की चाल के बंदलों के लिए किया जाने लगा जिसका प्रयोग हेरडोटरस के जमाने अर्थात पांचवी शताबदी ईसा पूर्व में लिखने के लिए किया जाता था मध्यकालीन भारत में इस शब्द का प्रयोग व्यापक रूप से बंदलों, सरकारी कागस पत्रों अथवा आईने अकबरी जैसी किसी किताब के अलग-अलग खंडों के लिए किया जाने लगा आईने अकबरी में ऐसे पांच दफ्टर अर्थात खंड हैं इसके अलावा, दीवान के कार्याले को भी, जहां सरकारी अभी लेख रखे जाते थे, दफ्टर कहा जाता था दफ्टर ये एक फारसी इस्तिला है, जिससे मुराज सिले या बंदे हुए किताबचे या रजिश्टर हैं जिनका इस्तिमाल दफ्टरों में किया जाता था दर हकीकत ये इस्तिला युनानी लवज दिप्थेरा से मुश्टक है, जिसके माइने खाल है बाद में इसका इतलाक पैपिरस दरक्त की चाल के बंदलों पर किया जाने लगा जिसका इस्तिमाल हैरोडोटस पांचवी सदी कबल मसी के जमाने में लिखने के लिए किया जाता था एदोवस्ता के हिंदुस्तान में इस इस्तिला का इस्तिमाल ज्यादतर गठ्रियों, सरकारी खागजात या किताबों की जिल्दों के लिए किया जाता था मिसाल के तौर पर आयन अकबरी पाँच दफतरों यानि जिल्दों पर मुश्टमल है उसके अलावा दिवान के ओफिस को भी दफतर कहा जाता था जहां सरकारी मंदराजात रखे जाते थे दाग The word दाग literally means mark In medieval India, there prevailed a practice of branding of horses used by soldiers with a mark to prevent them from exchanging superior horses for inferior ones This system came to be known as the दाग system It was Alauddin Khilji who first introduced this system during the Sultanate period along with the practice of maintaining roles of troopers describing their individual appearance to identify each one of them with the branded horses that were assigned to them However, the system was discontinued by Firoz Dughlaq and was again reintroduced by the Mughal Emperor Akbar in 1573 According to A.N. Akbari, Akbar had implemented this system despite stiff resistance from the nobility The word is a sign of the दाग का शाब्दिकर्द है निशान मद्धेकाली इन भारत में सेनिकों त्वारा प्रयोग किये जाने वाले घोडों को दागने की परिपाटी प्रचलित थी ताकि अच्छे किस्म के घोडों को खराब किस्म के घोडों से बदला ना जा सके इस पधती को दाख प्रणाली कहा जाता था सलतनत काल में ये प्रणाली सर्व प्रथम अलाओ दिन खिल जी द्वारा शुरू की गई थी इसके साथ ही अलाओ दिन ने सेनिकों की विवरण सूझियां रखने की पधती भी शुरू की जिसमें सैनिकों की शकल सूरत, पहचान चिन और उनके घोडों पर लगाए गए दाग का भी विवरन दिया जाता था किन्तु आगे चलकर फिरोज तुकलक ने इस प्रणाली को खत्म कर दिया मुगल बाश्शा अकबर ने 1573 में इस प्रणाली को फिर से लागू कर दिया आईने अकबरी के नुसार अकबर ने इस प्रणाली को अमीर उम्रावों के घोर विरोत के बावजूद जारी रखा था दाग लफ़ दाग के लगवी माइने निशान के हैं एहद वस्ता के हिंदुस्तान में फौजियों के घोडों को निशान जद करने का अमल राइच था ताके अच्छे शाही घोडे कमजोर घोडों से बदले ना जा सकें ये तरीका निजाम दाग के नाम से मारूफ हुआ एहद सल्तनत में सबसे पहले अलाओदीन खिलजी ने इस तरीके को शुरू किया था और उसके साथ ही उसने फौजियों के तफसीलात का रिकॉर्ड भी रखने की शुरुआत की थी जिसके तहत फौजियों के हुलिये शिनाखती निशान के साथ उन्हें तफवीज किये गए निशानजद घोडों की तफसीलात भी अंदराज की जाती थी ताकि उनमें से हर एक की इन्फरादी शिनाखत हो सके ताहम इस निजाम को फिरोज तुगलक ने खतम कर दिया था लेकिन मुगल हुक्परान अकबर ने 1573 में इसे दोबारा नाफिस किया आइन अकबरी के मताबिक अकबर ने इस निजाम को उम्रा की तरफ से सख्त मुजहमत के बावजूद बरकरार रखा देम्यो It is a Japanese term consisting of two words, dai and myo. It is a general term referring to the powerful territorial, i.e. dominal lords in Japan, where shoguns ruled the country in the name of the emperor. There were over 250 such domains under the rule of the daimus. However, after the monarchy was restored in Japan in 1868, which is popularly called the Miji Restoration, the daimus were made governors of territories that roughly corresponded to their erstwhile domains. Finally, in 1871, the daimus were pensioned off and a new administrative structure was put into place by altering the boundaries of old village and territorial units, i.e. domains. Daimyo जापानी भाशा का ये शब्द दो शब्दों, dai और myo के योग से बना है. इस शब्द का प्रयोग सामाने रूप से शोगुन का लीन जापान में उन क्षित्री अधिपतियों के लिए किया जाता था, जो सम्राट के नाम पर देश में शासन करते थे. Daimyo कहलाने वाले इन शासकों के शासन के अंतरगत 250 से अधिक क्षित्र थे. किन्तु 1868 में जब सम्राट के शासन की पुनह स्थापना हुई, जिसे आम तोर पर मेजी प्रत्यवर्तन कहा जाता है, तब Daimyo को उन क्षित्रों का राज्यपाल बना दिया गया, जो मोटे तोर उनके पुराने क्षित्रों के अनुरूप ही थे. अंतरगा 1871 में Daimyo शासकों को पेंशन दे दी गई, और पुराने ग्रामीन और क्षित्री एकाईयों की परिसीमाओं को बदल कर नए प्रशासनिक धाचे की स्थापना की गई. पेज 37 Daimyo ये एक जपानी इस्तला है, जो दो लव्ज दे और मियों से मुरकब है. इस आम इस्तला का इस्तेमाल जपान में शोगुन दौरे हुकूमत के उन इलाकाई ताकतवर आका या हाकिम के लिए किया जाता था, जो शेहनशा के नाम पर हुकूमत करते थे. Daimyo के जहरे हुकूमत धाईसो से जाइद इलाके थे, लेकिन 1868 में जपान में शाही हुकूमत की असर नौ बहाली के बाद, जिसे उमूमन बहाल मीजी के तौर पर जाना जाता था, Daimyo को उन इलाकों का गवरनर, यानि वली बना दिया गया जिन पर पहले उनका तसलुत था आखिरकार 1871 में Daimyo को वजीफा दे कर दस्त बरदार कर दिया गया और उनकी जगा कदीम गाउं और इलाकों की सरहत को बदल कर जदीद इंतिजामी निजाम नाफिस किया गया Dakkani The term Dakkani refers to the people and culture originating in the Deccan region in India. However, in the context of the medieval history of India, the term refers to the nobles, i.e. old comers, who used to serve the Bahmani state, i.e. 14th and 15th centuries, before the influx of Afakis, i.e. newcomers, into the Bahmani nobility. See also Afakis Dakkani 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 से मुराद हिंदुस्तान के दक्कन में रहने वाले लोगों और उनकी तहजीब से है. लेकिन हिंदुस्तान के एहदो वस्ता की तारीख में इस इस्तिला से मुराद वो उमरा, यानि कदीम आने वाले हैं, जो बहमनी रियासत, चौदवी और पंदरवी सदी की आमरा में अफाकियों, यानि जदीद आने वाली की शमूलियत से पहले खिदमत अंजाम देते थे. मजीद देखें आफाकि. During the Gupta period, Dakshanapath extended from Kosala to Kaanchi. In later times though, it is said to have included the whole of the Transvindhya region. The term Deccan, the presently used geographical nomenclature for this region, is derived from the term Dakshanapath. Dakshanapath, ये एक Sanskrit भाषा का शब्द है, जिसका अर्थ है दक्षन की ओर जाने वाला मार्ग. प्रथम सहस्राबदी इसापूर्व के लगभग मध्यभाग से इस शब्द का प्रयोग, संस्कृत, पाली और प्राकृत ग्रंथों में गंगा की घाटी से विंध्य परवत श्रिंखला के उस पार जाने वाले मार्ग और विंध्य के दक्षन में स्थित प्रदेश दोनों क जाने लगा था। आजकल इस भौगोलिक शित्र के लिए प्रयुक्त होने वाला दक्कन शब्द इस दक्षनापत शब्द से ही निकला है। से होती ही जुनूब तक जाने वाली शाहरा और साथ ही साथ जुनूब में उसी पहार से मस्तल इलाके के लिए भी किया जाने लगा। गुपता एहद में जुनूबी रह की तौसी कौशल से कांची तक हो गई थी। ताहम कहा जाता है के बाद में मावराय विंदिया तमाम इलाकों को उसमें शामिल कर लिया गया। मौझूदा दौर में इस जुगराफिया इलाके के लिए इस्तेमाल किया जाने वाली इस्तिला दक्कन इसी इस्तिला दक्षनी पत से मुश्टक है। दलित The term came into popular usage in 1960s and is supposed to have been first used by Jyoti Rao Phule, a Marathi social reformer of the 19th century. It usually refers to the people who were at the bottom of the social structure. In the 20th century, Dr. B. R. Ambedkar championed the cause of these downtrodden people through the foundation of the Depressed Classes Association in 1930. It was because of his persistent effort to politically mobilize the Dalits that the Puna Accord had come to be signed in 1931 by which it was agreed to reserve a few constituencies for them in the central and provincial legislatures. दलित 1960 के दशक में इस शब्द का व्यापक रूप से प्रचार हुआ। और ऐसा समझा जाता है कि इस शब्द का प्रयोग सर्वर प्रथम 19. शताबदी के एक Marathi समाज सुधारक Jyoti Rao फुले द्वारा किया गया था। ये शब्द आमतोर पर उन लोगों का सूचक है जो सामाजिक धाचे में सबसे नीचे स्तर पर थे। बीसवी शताबदी में डॉक्टर भीम राव अंबेटकर ने 1930 में Depressed Classes Association की स्थापना के माध्यम से इन दलित वरगों के हितों की रक्षा करने का बीड़ा उठाया। दलितों को राजनीतिक रूप से लाम बंद करने के लिए अंबेटकर द्वारा किये गए सतत प्रयत्नों के फलस रूप ही 1931 में पूना समझाता हस्ताक्षित हुआ। जिसके द्वारा ये तैय किया गया कि केंदुरिये तथा राज्चे विधान मंडलों में दलितों के लिए कुछ निर्वाचनक्षित्र आरक्षित किये जाएं। इस इस्तिला का आम इस्तिमाल 1960 की दहाई से शुरू हुआ और खयाल किया जाता है कि पहली बार इसका इस्तिमाल 19. सदी के मराथी समाजी मसले जोती राओ फुले ने किया था। आम तोर पर इस इस्तिला से मुराज समाज के वो अफराद लिये जाते हैं जो समाज में सबसे निचले दरजे पर थे बीसवी सदी में डॉक्टर बीयार अमबेटकर ने इन दबे कुछले लोगों की फलाओ बुहूत के लिए 1930 में पसमानदा तबकात की अंजुमन यानि डिप्रेस्ट क्लासिस असोसियेशन कायम की थी दलितों को सियासी तोर पर मुतहरिक करने के लिए उनकी मुसलसल काउशों का ही सामरा था की 1931 में मुहाइदा पूना को मंजूरी दे दी गई जिसके तहत ये तैह हुआ के मरकजी और सुबाई आइन साजी में उनके लिए कुछ हाला के इंतखाब मखसूस किये जाए पेज थर्टी एट दामीने कोह This is a Persian term which refers to the forested areas of the Rajmahal foothills In the 19th century, the Sandhals were given land and persuaded to settle in this area by the English East India Company This land grant to the Sandhals was mapped and enclosed with boundary pillars to separate it from the areas of the settled agriculturists of the plains and the Pahariyas of the hills Following this demarcation of the land of the Sandhals, i.e. Damineco The Sandhals settlements increased manifold By 1851, there were as many as 1473 Sandhals villages which had come up in this area It was around this time that the Sandhals had come to feel betrayed by the colonial state because of exploitation by Bhagalpur, i.e. modern state of Bihar and Birbhum, i.e. modern state of West Bengal in the Daman area दामीने कोह फारसी भाषा के इस शब्द कातात पर राजमेहल पहाडी की तलहटी के वन ख्षित्र से है 19-वी शताब्दी में English East India Company ने संथालों को जमीने देकर इस ख्षित्र में बसने के लिए राजी किया था संथालों को अनुदान में दिए गए पूरे इलाके को बाकाइदा नक्षा बना कर और खंबे लगाकर अंकित कर दिया गया था ताकि ये समूचा इलाका मैदान में बसे हुए किसानों और पहाडीक शित्र में रहने वाले पहाडी我在 इलाकों से अलग रहे संथालों की जमीन अर्थाद दामिन कोह को इस प्रकार अलग से अंकित किये जाने के बाद संथालों की बस्तियों में कई गुना वृद्धी हुई सन 1851 तक आते आते इस क्षेत्र में बसे हुए संथालों के गावों की संख्या 1473 तक बढ़ गई इसी समय के आसपास संथालों को महसूस होने लगा कि आपनिवेशिक राज्य सरकार ने उनके साथ धोखा किया है क्यूंकि दामिन क्षेत्र में भागलपुर अर्थात आज का बिहार राज्य और बीर भूम अर्थात आज का पश्रिम बंगाल द्वारा शोशन किया जा रहा थ दामिन को ये एक फारसी इस्तिला है जिससे मुराद राजमहल पहाडियों के गिर्द जंगलाज से घिरे इलाके हैं 19-वी सदी इसवी में English East India Company ने संथलों को इसी इलाके में जमीन दी थी और उन्हें यहीं अबाद होने के लिए राजी किया था संथलों को दी गई زमीन को पहाड़ी इलाकूं और हमवार जमीन पर आबाद कास्टकारों के इलाके से अलग रखने के लिए पेमाईश करके खमबों से घेर दिया गया था संथलों की जमीन यानि दामिने को की आहाता बंदी के बाद संथलों की अबादी कई गुना बढ़ गई थी 1851 तक इस इलाके में कमोपेश संथलों के 1473 गाउं थे यही जमाना है जब संथलों को ये एसास हुआ कि नौ अबादियाती रियासत ने उन्हें धोका दिया है अबगरिबी बंगाल उनका इस्तेसाल कर रही थी दरगाह इस परजिन वर्जिन वर्ट रफर्स तो तूम श्राइन अफ रवियर सूफी सेंट इस अबेंगरिमेज वर दो फॉलोर्स तो सीक थे सूफी स्पिरिच्वल ग्रेस या बरकत particularly on the occasion of उर्स or the death anniversary of सूफी सेंट्स The tradition still continues of which a good example is the दरगाह of Nizamuddin Aulia in Delhi दरगाह फारसी भाषा के इस शब्द का तातपर्य किसी पूच्च सूफी संथ की कबर पर बनाये गए स्मारक से है ये उस संथ के अनुयाईयों के लिए तीर्थ यात्रा का स्थल भी बन गया जहां वे विशेश रूप से उर्स अथ्वा सूफी संथ की पुर्ने तिथी के अफसर पर एकठे होकर उसकी आध्यात में कृपा अर्थात बरकत की काम ना करते थे ये परंपरा आज भी विद्द्यमान है जिसका एक अच्छा उदारन दिल्ली में निजाम الدिन ओलिया की दरगाह है दरगाह ये फार्सी लवज है जिससे मुराद काबिल एहतराम सूफी बुजर्गों का मकबरा है ये अकीदत मंदों के लिए जियारत गाह बन गई जहां सूफिया के फुयूज औ बरकात के हुसूल के लिए खास तोर पर उर्स के मौके पर लोग आते हैं ये रिवायात आज भी जारी है जिसकी बहतरीन मिसाल हजरत निजाम الدिन ओलिया की दरगाह है मजीद देखें ओलिया Dark Age The expression is often used to refer to that period of European history which followed the fall of the Roman Empire in 476 CE and continued till about 1000 CE. This expression was originally used by the Renaissance scholars of Italy in the 14th and 15th century. It sought to highlight how during this period Europe was steeped in unquestioning religiosity imposed by the Roman Catholic Church. The expression was also used by the Renaissance scholars to emphasize how their own work drawn from the classical learning of ancient Greece and Rome marked the beginning of a new age. However, modern historians are increasingly questioning the use of this expression in reference to this period of European history. अंधकार युग इस अभिव्यक्ति का प्रियोग अक्सर यॉर्पी इतिहास के उस काल के लिए किया जाता है जो 476 ईस्वी में रोमन सामराज्य के पतन के बाद शुरू होकर लगभग 1000 ईस्वी तक जारी रहा. इस अभिव्यक्ति का प्रियोग बूल रूप से चौधवी पंधरवी शताबदी में इटली के पुनर जागरण कालीन विद्वानों द्वारा किया गया था. इसके द्वारा ये दर्शाने का प्रेत्न किया गया कि किस तरह उस समय यौरप रोमन कैथुलिक चर्श द्वारा थोपी गई धार्मिक अंधनिष्ठा में डूबा हुआ था. पुनर जागरण के विद्वानों द्वारा इस अभिव्यक्ति का प्रेयोग इस बात पर बल देने के लिए भी किया गया कि प्राचीन यूनान और रोम के शास्त्रिय ज्ञान विज्ञान पर आधारित उनके कारे से किस तरह एक नए युग का प्रारंभ हुआ. किन्तु आधुनेक इतिहासकार यूरोपी इतिहास के इसकाल के लिए अंधकार युग के प्रेयोग पर बराबर आपत्ति करते रहे हैं. पेज 39 दौर जुल्मात इस इस्तिला का इस्तिमाल अक्सर और बेश्तर यूरोप की तारीख में उस मुद्द के लिए किया जाता है, जो 476 ईस्वी में रोमी सल्तनत के जवाल के बाद से शुरू होकर तक्रीबन 1000 ईस्वी तक जारी रही. इस इजहार का इस्तिमाल बुनियादी तोर पर निशाद सानिया के इतालवी दानिशवरों ने 14 और 15 सदी में किया. इसके जरिये इस बात को उजागर करने की कोशिश की गई कि इस दौर में यूरोप किस कदर रोमी कैथलिक कलीसा की जानिब से आयद करदा मजभी जुनू के लिए किया के कदीम युनानी और रोमी क्लासिकी तालिमात से मुस्तार उनके कारनामों के सबब किस तरह जदीद दौर का आगाज हुआ. ताहम जदीद मौरिखीन यूरोपी तारीख में मसकुरा दौर के लिए इस इजहार का इस्तिमाल पर जा बजा सवाल करते रहे हैं दासाज In the Rig Veda, the term has been used to refer to people who were considered to be different from the Aryans in terms of cultural practices and the languages in which they spoke. दास Rig Veda में इस शब्द का प्रयोग उन लोगों के लिए किया गया है, जो सांस्कृतिक आचार विहवार और उनके द्वारा बोली जाने वाली भाशाओं की दृष्टी से आरियों से भिन्न थे. दास Rig Veda में इस इस्तिला का इस्तिमाल उन लोगों के लिए किया गया है, जो सांस्काफती आमाल और बोले जाने वाली जबानों में आरियनों से मुख्तलिफ थे. Deforestation The term is generally used to refer to large-scale cutting of trees in forested areas for either cultivation or industrial use or other human activities. Historically, the earliest evidence of deforestation has been traced to the Neolithic period when hunting-gathering gave way to cultivation of crops as a method of food production. Subsequently, settled agriculture also brought about a substantial degree of deforestation in areas where ancient civilizations flourished. However, deforestation acquired a new and considerably more threatening dimension in modern times due to urbanization, industrialization and colonization. Particularly, the tropical forests of Latin America, Africa and Asia, including that of India, which sustained the local environments and the primary sources of livelihood available to many forest dwellings and tribal communities living in these areas, were seriously eroded during the policies of exclusion and over-exploitation as pursued by the various colonial regimes. One-on-moulin ires The term is tied to our भारत के वन भी शामिल हैं और जो स्थानिय पर्यावरण और उन क्षेत्रों में रहने वाले जनजातिय समुदायों तथा वनवासियों की आजीविका के प्रात्मिक सुरोतों को सुरक्षा प्रदान करते थे, विभिन अपनी वेशिक सत्ताओं द्वारा अपनाई गई चैनलों के कयाम या दीगर इंसानी सरगर्मियों के लिए जंगली इलाकों में बड़े पैमाने पर दरक्तों की कटाई के लिए किया जाता है। तारीक के एतबार से जंगलात की कटाई का आउवलीन सबूत नए हिज्री दौर में मिलता है जब शिकार और गिजाई इजनास जमा करने के तरीकों को छोड़ कर लोगों ने गिजाई पैदावार के लिए जर्रात को अपनाया बाद में मुस्तकिल काश्टकारी की वज़े से वसी पैमाने पर होने वाली जंगलों की कटाई उन इलाकों में होने लगी जहां कदीम तहजीमों की नशोनुमा हुई थी ताहम जदीद दोर में मदनियात, सनतकारी और नौबादियात की वज़े से जंगलों की कटाई ने एक नई और खासी तश्वीशनाक सूरत इख्तियार कर ली है खुसूसन लाथनी अमरीका, अफरीका और एशिया बाशुमाल हिंदुस्तान के मुंतका हारा के उन जंगलात को जो वहां के मकामी महुलियात और उन इलाकों में अबाद जंगलों और कबाईलों के बुनियादी जराय माश के लिए तहफूस के समान फरहम करती थी मुक्तलिफ नौबादियाती हुकूमतों की इमतनाई पॉलिसी और हद से ज्यादा इस्तेसाल के सबब शदीद नुकसान पहुंचा देग This is a word which refers to a large cauldron, i.e. metal pot During the Mughal period, Emperor Akbar, in one of his visits to the famous Sufi shrine of Sheikh Muinuddin Chishti at Ajmer had gifted it one such देग for cooking meals for the pilgrims In Sufi khanqas, i.e. spacious houses of Sufi mystics, such pots are usually used for cooking community meals and distribution among visitors See also khanqa देख इस शब्द का तात्पर धातु के एक बड़े बरतन से है मुगलकाल के दौरान, बात्षा अकबर एक बार जब अजमेर सित, शेख मुईनुद्दीन चिष्टी की सुप्रसित सूफी दरगाह में गए तो उन्होंने वहां आने वाले तिर्थ यात्रियों के लिए खाना पकाने के लिए ऐसा एक देख दान में दिया था सूफी खानका हूँ अर्थात सूफी संतों के विशाल भवनों में आम तोर पर सामोहिक भोष तयार करने और यात्रियों में बाटने के लिए खाना बनाने हे तू ऐसी देखों का प्रयोग किया जाता है खानका भी देखें पेज फॉर्टी देख इस लफ से मुराद धात का बड़ा बरतन है मुगल दोरे हकूमत में बादशा अकबर ने मशहूर सूफी शेक मुईनुदीन चिष्टी अजमेरी की दरगा को अपनी एक जियारत के दोरान इस तरह का एक देख जरईन का खाना तयार करने के लिए बतौर नजराना पेश किया था इस किस्म के बरतनों का इस्तिमाल आम तोर पर सूफी खानकाओं यानि सूफियों के वसी मकानात में लंगर तयार करने के लिए किया जाता है जो के जाहरीन में तक्सीम किया जाता है मजीद देखें खानका Dinarius, the term refers to a small silver coin of ancient Rome. See also Dinar. Dinarius, इस शब्द काताट पर प्राचीन रूम के एक छोटे चांदी के सिक्के से है. Dinar भी देखें Dinarius, इस से मुराद कदीम रूम में चांदी के एक छोटे सिक्के से है. मजीद देखें Dinar DESPOTISM The term is derived from the Greek word DESPOTES. It refers to a form of government in which a ruler wields absolute power over his subjects unrestrained by any established law, such as a constitution. In 18th century Europe, there were many despotic rulers who had introduced a number of political and social reforms in their respective countries and hence had come to be called as enlightened despots. This eventuality had come about despite the resolve of the French revolutionaries to liberate the peoples of Europe from despotism. SWICHACHARI SHASAN Is shabd ki utpatti, Yunani bhasha ke shabd, despote se hui hai. इसका तात्पर्य आम तौर पर ऐसी शासन व्यवस्था से है, जिसमें शासक को अपनी प्रजा पर शासन करने के लिए निरंकुष शक्ती प्राप्त हो. ऐसे शासन पर किसी स्थापित कानून, जैसे सम्विधान आदी का कोई अंकुष नहीं होता. अठार्मी शताब्दी में यौरप में ऐसे अनेक स्वेच्चाचारी शासक हुए, जिनोंने अपने अपने देशों में अनेक राजनीतिक और सामाजिक सुधार किये, जिनकी वजह से उन्हें कल्यान कारी स्वेच्चाचारी शासक कहा गया. ये स्थिती फ्रांसिसी करांतिकारियों के इस संकल्प के बावजूद उत्पर्न हुई कि यॉरफ पासियों को स्वेच्छाचारे शासन से छुटकारा दिला कर ही रहेंगे इसकी अंग्रेजी इस्तिला डिस्पोर्टिजम यानि इस्तिबादी युनानी लवज डिस्पोर्ट से मुश्टक है इस से मुराद हुकूमत की एक ऐसी शकल है जिसमें हुकमरान को अपनी रियाया पर मुतलक इक्तियारात होते हैं इस पर किसी तरह की बाजापता कानूनी मसलन आईने रुकावट नहीं होती अठारवी सदी इस्वी में यूरोप में बहुत से मुतलक इनान हुकमरान थे जिन्होंने अपने अपने मुमालिक में बहुत सी सियासी और समाजी इस्तलाहात की और इसी वज़ा से ये रोशन खायाल मुतलक इनान कहलाए उसके बावजूद ऐसी सूरत हाल बनी कि फ्रांसिसी इनकलाबियों ने ये तहाया कर लिया कि वो एहल यूरोप को इस्तेबाद से निजात दिला कर रहेंगे धम महामत्त धर्म महामात्र It was a designation that was given to a special cadre of officials created by the Mauryan king Ashoka to establish dhamma among all communities in his empire and promote among them all happiness on the thirteenth year of his reign Rock Edict 5 and the Seventh Pillar Edict of Ashoka throw specific light on the duties of dharma-mahamattas The dharma-mahamattas were empowered to release prisoners or remit their sentences if they thought such prisoners have families to support or were old or had been misled into committing crimes On the whole, the dharma-mahamattas were occupied with the tasks of determining who among the people of the empire were devoted to dhamma, who were established in dhamma and who were generous धम-mahamatt, धर्म-mahamattr ये एक पदनाम था जो मौरे समराट अशोक द्वारा बनाये गए अधिकारियों के एक विशेश समवर्ग के लिए प्रयुक्त होता था इनकी नियुक्ती अशोक ने शासन के तेरही वर्ष में अपने सामराज्य में सभी समुदायों के बीच धम्म की स्थापना करने और प्रजाजनों में खुशाली बढ़ाने के लिए की थी अशोक के पाँच्वे शिला लेक और साथ्वे स्थम्भ लेक में इन धम्म-mahamattr के करतव्यों पर विशेश रूप से प्रकाश डाला गया है ये धम्म-mahamattr कैदियों की सजा को कम करवा सकते थे या उन्हें छुडवा भी सकते थे अगर वे ये सोचते कि ऐसे कैदियों को अपने कुटुम्ब का भरन पोशन करना है या वे बूढ़े हैं अत्वा उन्होंने अपराद जान बूच कर नहीं बलकि किसी के जहांसे में कर किया है कुल मिलाकर धम्म-mahamattr सदा यही सुनिश्चित करने में सनलगन रहते थे कि सामराज्य के कौन लोग धम्म का पालन करते हैं कौन धार्मिक प्रवृत्ति के हैं और कौन लोग दानशील हैं धम्म-mahamattr धर्म-mahamattr ये एक मनसब था जिसे मौरियाई हुकमरान अशोक ने अपने दोरे हकूमत के तेरवे साल में मखसूस और मुस्तकिल सरकारी अमले को इसलिए दिया था कि वो सल्तनत में तमाम तबकों के दर्मियाँ धम कायम करें और उनके माबीन खुशियों को फरोग दें अशोक के पांचवी हिज्री और साथवी सतुनी फरामीन स महामतों के फाइस पर खास रोशनी पड़ती है धम महामत उन कैदियों को रिहा या उनकी सजाओं में तखवीफ करा सकते थे जिनके एहलो आयाल की देखरे के लिए उनकी जरूरत है या वो जईफ हो चुके हैं या जिने गलत तरीके से जुराइम में मुलविस कर दिया गय मजमुई तौर पर धम महामतों के जिम्में ये फरीजा था कि वो ये मुतैयन करें कि सल्तनत के कौन लोग धम की मुकमल पाबंदी करते हैं कौन-कौन धम पर कायम और फाइस हैं P. 41. धर्म It is a Sanskrit term which variously refers to norms of conduct, adherence to rightful duty, i.e. as inherent in the place and circumstances in which a person finds himself at any given time, obligations in conformity with one's station in life and righteousness. The Dharma Shastras have broadly defined it as the natural universal laws whose observances enables man, i.e. human beings, to save himself, i.e. themselves, from degradation and suffering. Accordingly, the Dharma Sutras have prescribed rules of conduct for all human beings under three categories, namely, Swadharma, i.e. individual conduct, Varna Dharma, i.e. social conduct and Sanatana Dharma, i.e. universal conduct. The ultimate goals of the observances of these rules of conduct have been said to be the attainment of Purushartha, i.e. self-realization, at the individual level, and the maintenance of Vrita, i.e. moral and natural order, at the societal and universal levels. Dharma, this is the scientific language, which is the spiritual language. कई अर्थों में किया जाता है जैसे आचार संगिता का पालन, व्यक्तिद्वारा अपने स्थान, काल और परिस्थित्यों के नुसार, अपने सही कर्तव्यों का पालन, जीवन में अपनी अवस्था के नुसार, दाइत्वों का पालन और सदाचार का पालन आदी। धर्मशास्त्रों में मोटे तौर पर धर्म की व्याख्या करते हुए इसे वे प्राकृतिक सर्वजनीन नियम कहा गया है जिनका पालन करने से मनुष्य अपने आपको पतन और कष्टों से बचा सकता है तदनुसार धर्मशास्त्रों ने सभी मानव प्राणियों के लिए तीन शिर्णियों के अंतरगत सदाचार के नियम निर्धारित किये हैं ये श्रिणिया हैं स्वधर्म अर्थाद व्यक्तिगत सदाचार, वर्ण धर्म अर्थाद सामाजिक सदाचार और सनातन धर्म अर्थाद सर्वजनीन सदाचार सदाचार के इन नियमों का पालन करने का अंतिम लक्ष व्यक्तिगत स्तर पर पुरुशार्थ अर्थाद आत्म ज्यान प्राप्त करना है और समाज तथा विश्व के स्तरों पर रिद्ध अर्थाद नेतिक तथा स्वभाविक विवस्था बनाए रखना है धर्म ये एक संस्कृत इस्तिला है जो मुक्तलिफ माइने में इस्तेमाल हुआ है जैसे तोर तरीके से मुतालिक असूलों पर अमल करना जायिज जिम्मधारियों को पूरा करना यानि वक्त मقाम चालाद के मुताबिक अपनी जिम्मधारियों को अदा करना जिन्दगे में अपनी इस्तिताइट के मताबिक फराइज और इनसाफ की पैरवी करना वगेरा वगेरा धर्म शास्त्रों में धर्म की तारीफ वसी तनाजिर में ऐसे फित्री और अफाकी कवानीन के तोर पर की गई है जिन पर पाबंदी से अमल करना इनसान को इस काबिल बना देता है कि वो खुद को तनजली और मुसीबतों से महफूस कर सकता है इस लिहास से तमाम इनसानों के लिए तोर तरीकों से मुतालिक गवानीन को धर्म सूत्रों में तीन किसमें बयान किया गया है वो तीन किसमें ये हैं स्वधर्म यानि इन्फरादी तोर तरीके वर्न धर्म यानि समाजी तोर तरीके और सनातन धर्म यानि अफाकी तौर तरीके तौर तरीकों के मुतालिक उसूल और कवानीन की पाबंदी का आखरी हदफ इन्फरादी सते पुरुशार्थ यानि मरिफात नफस हासिल करना और समाजी और अफाकी सते पर रत यानि अखलाकी और फित्री निजाम को बरकरार रखना है धर्मसाल धर्मसाला The term originally referred to a center of devotional congregation. With Guru Nanak, it became a place where people from different castes, creed or background could assemble, sing and eat together in a common kitchen. During the 18th and 19th centuries, with the installation of Adi Granth and the attribution of Guru's authority to it, the धर्मसालास became Guru Dwara's, i.e. Sikh Shrines. धर्मसाल धर्मशाला आरंभ में ये शब्द एक ऐसे केंद्र का दियोतक था, जहां बहुत से लोग भक्ति भाव से प्रेजित होकर इकठे होते थे. गुरु नानक के कारेकाल में ये एक ऐसा स्थान बन गया, जहां भिन भिन जाती, संप्रदाए, अथ्वा, प्रिष्ट भूमी के लोग इकठे हो सकते थे, गाब जा सकते थे, और एक साजहा रसोई में एक साथ भोजन कर सकते थे. अठारवी और उन्नीसवी शताब्दियों के दौरान आदी गरंथ की प्रतिश्ठापना और उसे गुरु का दर्जा मिलने के साथ धर्मशालाएं गुरु द्वारों में परिवर्तित हो गई. धर्मसाल, धर्मशाला, बुनियादी तोर पर इस इस्तिला से मुराद मजहभी इच्तिमा का मरकज है. गुरु नानक से वाबस्ता ये एक ऐसी जगा बन गई, जहां मुख्तलिफ जात, अकीदा या समाजी हालात से तालुक रखने वाले लोग इखटा हो सकते थे, गा सकते थे और एक साथ लंगर खा सकते थे. अठार्वी और उन्निस्वी सदी के दौरान, धरम शालाओं में आदी गरंथ रखे जाने और उन्हें गुरु का दर्जा मिलने के साथ ही ये गुर्दवारों में तब्दील हो गई. दिगंबरा This is a Sanskrit word which literally means the sky clad. This word is used for that sect of Jainism of which the monks do not wear any cloth. According to early Jaina accounts, a split occurred in the 4th century BCE, when the monks led by Sthula Bhadra, who did not migrate to south following a disastrous Femin in the north, took to wearing white clothes. However, the monks who led by Bhadra Bahu migrated to the south, i.e. Karnataka, retained the tradition of not wearing any cloth and hence came to be known as the Digambaras. See also Shwetambaras दिगंबर ये एक संस्क्रित लवज है, जिसे नहीं पहने की परमपरा को कायम रखा. और इसलिए वे दिगंबर कहलाएं। श्वेतामबर भी देखें। थूल भदर की कयादत में शुमाल में रहने वाले भिक्षूँ यानि राहिब उन्हें सफेद लिबास इख्तियार कर लिया। ताहम भदर बाहु की कयादत में राहिब जो जुनूब यानि करनाट का हिजरत कर गए उन्होंने लिबास ना पहननी की रिवायत को बरकरार रखा। इसी वज़े से ये दिगंबर के नाम से मारूफ हुए। मजीद देखें श्वेतामबर पज फूटीट दिनार इट रखर्स तो अन अरबियन गल्ट कोई तर्म सेम्स तो रबन देरिवड रोमन वर दिनारियस Presently, the official currencies of countries like Algeria, Bahrain, Iraq, Jordan, Kuwait, Libya, Saudi Arabia, etc. are also called by this name. See also, दिनारियस दिनार ये अरब देश का एक सोने का सिक्का होता है इस शब्द की वयोतपत्ती शायद रोमन शब्द दिनारियस से हुई है आशकल Algeria, Bahrain, Iraq, Jordan, Kuwait, Libya, Saudi Arab आदिदेशों की सरकारी मुद्रा को इसी नाम से पुकारा जाता है दिनारियस भी देखें दिनार इससे मुराद सोने का एक अरबी सिक्का है मुम्किन है कि ये इस्तिलार रोमी लव्द दिनारियस से ली गई हो फिलहाल Algeria, Bahrain, Iraq, Jordan, Kuwait, Libya, Saudi Arab वगेरा की सरकारी करंसी इसी नाम से जानी जाती है मजीद देखें दिनारियस Direct Action Day In the run-up to Indian independence, the day of 16th August 1946 is known as the Direct Action Day Having seen the prospect of a separate state of Pakistan not being realized following the results of the July 1946 elections For the formation of a constituent assembly, the Muslim League, under the leadership of Muhammad Ali Jinha, had passed a resolution calling the Muslims to come out in open support of its demand for Pakistan As a consequence, India had to witness the spectre of the worst communal riots in its history in different parts of undivided India Though the call for direct action had its maximum impact on Bengal In the east and Punjab in the west प्रत्यक्ष कारवाई दिवस भारतिय स्वतंतुरता संग्राम के दौर में 16 अगस्त 1946 के दिन को प्रत्यक्ष कारवाई दिवस के नाम से जाना जाता है सम्विधान सभा के निर्मान के लिए जुलाई 1946 में हुए चुनावों के परिणामों को देखकर जब मुसलिम लीग को एक अलग पाकिस्तान बनाने का सपना साकार होता हुआ नहीं दिखाए दिया तो मुसलिम लीग ने मुहम्मद अली जिन्ना के नितृत्व में एक संकल्प पारित किया जिसके अंतरगत लीग ने मुसल्मानों को पाकिस्तान बनाने की मांग के समर्थन में आंदोलन चलाने के लिए प्रेरित किया उनके इस अहवान के परिणाम सुरूप अविभाजित भारत के अनेक भागों में भारती इतिहास के सबसे बड़े सामप्रदाइक दंगे छड़ गए किन्तु इस प्रत्यक्ष कारवाई के आहवान का सर्वाधिक असर पूर में बंगाल पर और पश्चिम में पंजाब पर पड़ा यौम रास्थ कारवाई हिंदुस्तान की आजादी के मुनासिबत से 16 अगस्त 1946 को यौम रास्थ कारवाई के तोर पर जाना जाता है खानून साथ असेम्बली की तश्कील के लिए जुलाई 1946 के इंतिखाब के नताइच की सूरत में अलहदा पाकिस्तान ना बनता हुआ देखकर मुस्लिम लीग ने मुहम्मद अली जिना की कयादत में मुसल्मानों को खुले तोर पर पाकिस्तान का मुतालबा करने के लिए एक करारदार मनजूर की नतीज़तन हिंदुस्तान की तारीख में गैर मुनकसिम हिंदुस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों में बत्तरीन फिरका वरहनत फसादात वाके हुए ताहम बराय रास्त कारवाई का असर ज्यादतर मश्रिक में बंगाल और मगरिब में पंजाब पर पड़ा Diwaan, Diwaaneala The word Diwaan usually refers to a government department which maintains records of the collection and disbursement of revenues. During the Sultanate period, the word was used mainly for the Vazir's department. According to Abul Fazzle, under the Mughals, the Diwaan served as the chief controller of financial matters. In his capacity of being the superintendent of the imperial treasury, he acted as the auditor of the accounts and was the financial advisor of the emperor During the reign of Akbar, Diwan was generally known as Diwan-e-Ala, which meant the imperial Diwan In his work, the Diwan was assisted by four subordinate officers who controlled four separate departments They were Diwan-e-Khalsa for Crown Lend, Diwan-e-Taan for salaries, Mushrif that is chief accountant and Mustafi that is auditor Raja Todermal served as a distinguished Diwan from the 22nd to the 24th and from the 27th to the 34th years of the long reign of the Mughal emperor Akbar and has been credited with many innovations in the field of revenue administration Divan Divan-e-Ala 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 fabulous Divan-e-Ala šbd-aam Rend pressure Divan-e-Ala chadra p изб a beautiful salary Divan-e Ba surgical Abul-e-Fadal ke Anussar Unsur targ un golden Divan-e-Ala परिक्षक के रूप में कारे करता था शाही खजाने का अधिक्षक होने के नाते वो लेखा परिक्षक के रूप में कारे करता था और बादशाह का वित्तिय सलहकार भी था अकबर के शासनकाल में दीवान को आम तोर पर दीवाने आला कहा जाता था जिसका अर्थ था शाही द दिवान को उसके काम में सहायता देने के लिए चार अधिनस्थ अधिकारी होते थे जो चार अलग-अलग विभागों की देखभाल करते थे उन चारों में दिवाने खालसा, शाही जमीनों के लिए, दिवाने तान, वेतन भत्तों के लिए, मुश्रिफ, अर्थात, मुख्य ल से 24 वे और फिर 27 वे से 34 वे वर्ष तक एक विशिष्ट दीवान के तौर पर काम किया था राजा टोडर मल को राजस्व प्रशासन के क्षित्र में कई नए तौर तरीखे शुरू करने का श्रेय दिया जाता है दीवान दीवान आला लफ़ दीवान से मुराद आम तौर पर सरकारी महकमे लिया जाता है जो माल गुजारी वसूल करने और खर्च करने से मुतालिक अंदराजात को महफूज रखने का एहतमाम करता है एहद सल्तनत में इस लफ्स का इस्तिमाल खास तोर से वजीर के महकमे के लिए किया जाता था अबुल फजल के मताबिक मुगलिया दौर में दीवान मालियाती उमूर के नाजी में आला के तोर पर काम करता था शाही खजाने का निजाम आला होने की वज़ा से वो हिसाब और किताब के मुहासिब के तोर पर भी काम करता था और शेहनशा का मालियाती मुशीर था अकबर के दोरे हकूमत में दीवान आम तोर पर दीवान आला की हैसियत से जाना जाता था जिसका मतलब शेहनशाई दीवान था कामों की अंजाम देही में दीवान की मदद करने के लिए चार मा तहट अफसर होते थे जो चार अलेदा शोबों की निगरानी करते थे इन चारों में दीवाने खालिसा, शाही जमीन के लिए दिवानِ तान तन्खाओं के लिए मुशर्ण y यानि मुहासिब आला हिसाबो किताब के लिए और मुस्तवफी यानि मुहासिब हिसाबो किताब की जांच के लिए होते थे राजा तोडरमल मोगल शेहिंशाँ अकबर के टावील दौरे हुकूमत में एक मुम्तास दिवान के तौर पर बाइसमें से चौबिसमें और सताइसमें से चौतिसमें साल तक खिद्मत अंजाम देते रहे जिनके सर निजाम-े-माल गुजारी के मैदान में बहुत सी जदीद इसलाहत का सहरा जाता था पेज फॉर्टी थ्री Diwani The term refers to the rights of revenue collection granted by the Mughal Emperor Shah Alam II to the English East India Company by virtue of the Treaty of Allahabad, 1765, after his defeat in the Battle of Baksar in 1764. As per the provisions of this treaty, the English East India Company became the Deewaan of Bengal, Bihar and Udisa and hence could collect the revenues from these provinces. This grant of Diwani marked the beginning of the long process of colonial exploitation of India by the British. Diwani Diwani का तातपर्य राजस्व संग्रह करने के उन अधिकारों से है, जो मुगल बादशा, शाह आलम, द्वितिये द्वारा, 1764 में बकसर की लडाई में हुई अपनी हार के बाद की गई इलाहबाद की संधी अर्थाद 1765 के तहत English East India Company को सौपे गए थे. इस संधी के प्रावधानों के अनुसार, English East India Company, बंगाल, बिहार और उडिसा की दीवान बन गई और उसे इन प्रांतों से राजस्व वसूल करने का अधिकार मिल गया. इसके बाद अंग्रेजों द्वारा भारत के आपनिवेशिक शोषण की लंबी प्रक्रिया प्रारंब हो गई. दीवानी की शरायत की रो से, East India Company, बंगाल, बिहार और ओडिसा का दीवान बन गई और अब वो उन सूबों से माल गुजारी वसूल कर सकती थी. इस दीवानी की मन्जूरी से ही बरतानिया के जरिये हिंदुस्तान के नौ अबादियाती इस्ते साल का तवील अमल शुरू हो गया था. दीवाने आम दीवाने आम इससे मुराद आम समाईन का हौल यानि दरबारे आम है जहां मुगल हुकमरान अवामन नास की शिकायतों को सुनते और हल करते थे. दीवाने आम मुखतलिफ मुगल किलों में जैसे आगरा और दहली वगेरा में बनाए गये थे. Do Cala This is an architectural style which is associated with the temples built in Bengal during the medieval period. Since this style was adopted from the double-roofed and four-roofed structures of the Thash huts, This came to be known as Dochala and Chochala. These temples were used to be usually built on square platform. The interior of the temple is devoid of any decoration, whereas the outer walls have paintings, ornamental tiles or terracotta tablets. The temples built at Bhishnupura exhibit fine examples of this style of temple architecture. The style also incorporated elements of the dome and multi-lobe arch of Islamic architecture. See also, Chochala. Dochala ये वास्तुकला की एक शैली है, जो मध्धेकाल में बंगाल में बने मंदिरों में अपना ही जाती थी. चूंकि ये शैली छप्पर वाली जोप्डियों के दो छतों या चार छतों वाले धांचों से ली गई थी, इसलिए इसे दोचाला और चौचाला कहा जाता था. ये मंदिर आमतोर पर एक वरगाकार वेदी पर बनाये जाते थे. मंदिर के भीतरी भाग में कोई सजावट नहीं होती थी, लेकिन बाहरी दिवारों को चित्रकारियों, सजावटी टाइलों या मिट्टी की पट्टिकाओं से सजाया जाता था. विश्णुपूर में बने मंदिर स्थापत्ते की इस शैली के उत्तम उदाहरन हैं. इस शैली में इसलामी वास्तुशिल्प के गुम्बद और लटकनदारी महराबों के तत्व भी शामिल किये गए थे. चौचाला भी देखें. दौचाला ये एहदोवस्ता के दौरान बंगाल में बनाए गए मंदिरों से वाबस्ता तरजित तामीर है. चूँके इस तरजे तामीर में घासफूस से बनाई गई जोपडियों की दो छटी और चार छटी धांचों को इख्तियार किया गया था. इसलिए ये दोचाला और चौचाला के नाम से मारूफ हुआ. ये मंदिर आम तोर पर मुरब्बा चबूत्रे पर बनाए जाते थे. मंदिरों के अंदरूनी हिस्से में किसी तरह की जिबाईश नहीं होती थी. जबके खारजी दिवारों को नक्षो निगार अराइशी पत्थर या खपरीलों से सजाया जाता था. विश्नुपूर में तामीर शुदा मंदिर फने तामीर के इस तर्ज की बहतरीन मिसाले हैं. इस तर्ज में इस्लामी फने तामीर के केसरुल इश्काल चज्जे और गुंबत के अनासिर भी शामिल थे. मजीद देखें, चौचाला Doctrine of Laps It refers to one of the policies that was adopted by the English East India Company for the expansion of their empire in India. This policy was based on the assumption that as the paramount power, the English East India Company had the authority to grant permission to the dependent Indian states to be passed on to a successor at the demise of its ruler, which it could refuse. Lord Dalhousie used this doctrine as a ploy to refuse the right of succession to the adopted sons, i.e. malayers, of some such states and annexed their territories between 1848 and 1856. The states were Satara, Jaitpur, Sambalpur, Nagpur, Jhansi and Bhagat. Karnataka and Tanjore were, however, annexed by abolishing the titles and pensions of their respective rulers. राज्य विलाय नीती ये शब्द एक ऐसी नीती का सूचक है, जो English East India Company द्वारा भारत में अपने सामराज्य का विस्तार करने के लिए अपना ही कई थी. ये नीती इस अवधारना पर आधारित थी कि English East India Company भारत में एक सर्वोच्च संस्था है और उसे अपने अधिनस्थ राज्यों को वहां के शासक की मृत्यू के बाद उत्तराधिकारी की न्यूकती के संबंध में अनुमती देने या ना देने का अधिकार प्राप्त है. लौट डलहौजी ने इस सिध्धान्त का छल पूरवक प्रयोग करते हुए कुछ ऐसे राज्यों के पुरुश उत्राधिकारियों को उनके अधिकार से वन्चित करके 1848 से 1856 के बीच अनेक राज्यक शित्रों को अपने अधिन कर लिया था. ये राज्य थे सातारा, जैदपुर, संबलपुर, नाकपुर, छांसी और भगत. करनाटक और तनजौर को भी उनके शासकों की पदवियां और पेंशने खत्म करके कमपनी के राज में मिला लिया गया था. उसूल इलहाक उसूल को एक पॉलिसी के तौर पर 1848 और 1856 के दर्मियान मतनभी उलाद, यानि मर्दवारिस के हक जानशीनी को इनकार और उनकी रियासतों और इलाकों को बरतानवी हकूमत में शामिल करने के लिए इस्तिमाल किया था. सतारा, जैदपुर, संबलपुर, नागपुर, जहांसी और भगत ऐसी ही रियासते थी. करनाटका और तंजौर वगेरा रियासतों को भी उनके हुकमरानों की पंश और अलकाप को खतम करके बरतानवी हकूमत में शामिल कर लिया गया था. DONATIVE INSCRIPTION The inscriptions which usually record endowments made to religious establishments and are found inscribed on walls, railings and gateways of temples are referred to as donative inscriptions. Sometimes, these inscriptions are also found inscribed on the donated images of deities installed in temples. DAN SAMBANTHI ABHILEK जिन अभिलेखों में आमतोर पर धार्मिक संस्थाओं को दिये जाने वाले दानों का उल्लेख मिलता है, और जो अधिकतर मंदिरों की दीवारों, द्वारों, वेदिकाओं आदी पर अंकित पाये जाते हैं, उन्हें दान संबंधी अभिलेख कहा जाता है. कभी-कभी अभिलेख मंदिरों में स्थापित, दान दी गई देव प्रतिमाओं पर भी अंकित मिलते हैं. अतियाती कुदबा इन कुदबों में आमतोर पर मजभी इदारों को दी गई अतियात का अंदराज किया जाता है, जो की ज्यादतर दीवारों, आहनी सलाखों और आस्तानों के दर्वाजों पर कुंधे पाये गए हैं, उन्हें अतियाती कुदबा कहा जाता है, कभी-कभी म इसका तात्पर प्राचीन युनान के एक सिक्के से है जिसका प्रयोग युनान के नगराज्यों में किया जाता था इससे मुराद वो सिक्का है जो युनानी शेहरी रियासतों में मुस्तमल था Drain Theory The theory pertains to the draining out of Indian wealth to England during the colonial period. First, as a trading organization, it was a basic policy with the English East India Company to take raw material from India at cheaper prices and sell the British manufactured goods at much higher prices which resulted in huge trade profits to be taken out of India. Second, whatever capital was invested in laying roads and rails and minings, mills, plantations and banking was accounted as loan for which the East India Company and then British Government of India had to pay huge interest. The cost of administration in terms of salaries, allowances and pensions of the civil servants, known as the home charges apart from all the expenditure that were incurred on account of maintaining the army and waging wars both against the Indian rulers and beyond, were all charged upon the revenue earnings in India. Even the British Navy was maintained by their Indian establishment. All this resulted in the pauperization of the country and was starkly brought out by Dada Bhai Naoroji in his book Poverty and Un-British Rule in India, giving credence to this theory. धन धन निकासी का सिध्धान्द इस सिध्धान्द का संबंध अपनिवेशिक काल में भारत से इंग्लिन को की गई धन निकासी से है. इस संबंध में पहली बात तो ये है कि English East India Company एक व्यापारिक संस्था थी, जिसकी बुनियादी नीती ही ये थी कि भारत से सस्ते दामों पर कच्चा माल खरीदा जाए और ब्रिटन में निर्मित माल काफी उंची खीमतों पर भारत में बेचा जाए, जिसके फलसुरू प्राप्त व्यापारिक लाभों को भारत से बाहर ले जाया जाए. दूसरे सडकें और रेलें बनाने तथा खाने, मिलें, बागान और बैंक स्थापित करने और चलाने के लिए जो पूंजी लगाई गई थी उसे रिण माना गया था. जिसके लिए पहले इस्ट इंडिया कंपनी को और आगे चलकर भारत की ब्रिटिश सरकार को भारी मात्रा में ब्याच देना होता था. साथ ही सेना रखने और भारत ये तथा बाहरी शासकों के साथ युद्ध करने पर भी जो खरचाता था, उसके अलावा असैनिक करमचारियों के वेतन, भत्तों और पैंशनों के रूप में जो भी प्रशासनिक खर्च जिसे स्वदेश प्रभार कहा जाता था, होता था, वो सब भारत में हुई राजस्वसंबंधी आए से चुकाए जाते थे. यहां तक की ब्रिटिश नौसेना के रखरखाव का खर्च भी उनके भारतिय प्रतिश्ठान को ही उठाना पड़ता था, इन सभी खर्चों के बोज के करण देश कंगाल हो गया, दादा भाई नौरोजी ने इस दैनिये स्थिती के लिए धन निकासी के सिध्धान्त को जिम इस इस्तिला का तालुक नौ अबादियाती दोर में बरतानिये की तरफ होने वाले हिंदुस्तानी दौलतो सरमाया के भाव से है, अवल, तिजारती तन्जीम के तोर पर, इंग्लिश इस्ट इंडिया कंपनी के साथ ये बुनियादी पॉलिसी थी, के वो हिंदुस्तान के माल को कम कीमतों पर खरीद कर ले जाते और बरतानवी मसनुवात को ज्यादा कीमतों पर फरोख्त करते जिसके नतीजे में हिंदुस्तान से गेर मामुली मुनाफ़ा हासिल किया, दौम, सड़कों की तामीर, रेलवे लाइन बिछाने, कान-कानी, मिल, शजरकारी, बैंकारी में जो भी सरमाया लगाया था, उन्ही कर्जों में शुमार किया गया, जिसके लिए पहले इंग्लिस्ट इस इंडिया कमपनी और बाद में बरतानवी हकूमत हिंद को गेर मामुली तोर पर सूद अदा करना पड़ता है, शाही अफसरान की तनखुआओं, वजाइफ और प हिंदुस्तान से हासिल होने वाले महसूल से ही पूरे किये जाते थे, यहां तक की बरतानवी भारिया के रख राहों में होने वाले इखराजात भी हिंदुस्तानी इदारों से पूरे किये जाते थे, मजमुई तोर पर उसका नतीज़ा ये हुआ, कि मुल्क मुफलिस होता इस नजरिय की सच्चाई को बयान करते हुए, दादा भाई नारोजी ने अपनी किताब, Poverty and Un-British Rule in India में इसका बर्मला इजहार किया Dravira Style The expression refers to the style of temple architecture which developed in the southern part of India around 6th century CE in the land lying between the Krishna and Kaveri rivers. The temples built following this style generally consist of a square-chambered inner sanctum topped by a tower and an attached pillared porch or hall i.e. Mandapam. Usually these temples are set within large covered enclosures. Often the external walls of these temples are divided into niches by pilasters. The most striking feature of a Dravira temple is its pyramidal Vimana or Gopuram, which consists of several receding stories culminating in a pinnacle i.e. Shikhara, topped by a small dome, a pot and a filial i.e. Kalasha. At a later stage, Dravidian temples also came to feature huge gateways and pillared halls and corridors. The Pallava and the Chola temples provide splendid examples of different stages of this style of temple architecture. Dravid Shaili Mandir Sthapatte की इस दक्षन भारतिय शैली का विकास, ईसा की छठी शताब्दी के आसपास, Krishna और काविरी नदियों की बीच के प्रदेश में हुआ था. इस शैली के मंदिरों में सामाने तह एक वरगाकार गर्भग्रिह और उसके उपर एक शिखर होता है. गर्भग्रिह के साथ ही एक स्तंभों वाला बड़ा कक्ष अर्थात मंडपम होता है. आमतोर पर ये मंदिर बड़े आहातों से घिरे होते हैं. मंदिर की बाहरी दिवारें अकसर भित्ती स्तंभों वाले कई भागों में विभाजित होती हैं. द्रवड मंदिर की मुख्य विशेश्ता उसका पिरामिट के आकार का विमान या गोपुरम होता है, जो क्रमशा घट्ती हुई कई मंदिलों का बना होता है. ये मंदिलें संकरी होते होते एक शिखर का रूप ले लेती हैं, जिस पर एक छोटा गुंबद, एक पात्र और एक कलश बने होते हैं. आगे चलकर दक्षन भारती मंदिरों में विशाल प्रवेश्तवार, स्तंभों वाले कक्ष और गलियारे बनने लगे. पल्लव और चोल मंदिर स्थापत्ते के इस शैली के विभेन चरणों के भवे उदाहरन माने जाते हैं. द्रवणी तर्ज इस इजहार से मुराद मंदिरों से वाबस्ता फने तामीर का एक ऐसा तर्ज है, जिसकी नशो नुमा तकरीबन छटी सदी ईस्वी में जुनूब हिंदुस्तान के का द्रावरी दर्याओं के दर्मियानी इलाकों में हुई थी. इस तर्ज पर तामीर होने वाले मंदिर अमूमन मुरब्बा होते थे, जिन में मुकद्दस मकाम होता था, जिसको बर्च के जरिये बुलंद किया जाता था, और उससे मतसल सुतूनी देवडी या हॉल, यानी दपम होता था, बिल उमूम ये मंदिर वसी दाइरे में घिरे होते थे, अक्सरो बेशतर इन मंदिरों की खारजी दिवारों को प्लास्टर के जरिये ताकों में तकसीम किया जाता था, द्रावडी मंदिर की खुसूसियात में सबसे दिलकश, उसका एहराम नामों उमान या गोपुरम था, जिसमें कई मंजिले होती थी, बातदरीज, उपर की जानिब तंग और उसकी बुलंदी की इंतिहा एक पतली चोटी पर होती थी, जिस पर एक छोटा सा गुंबद, हांडी और कलश होता था, बाद में द्रवडी मंदिरों में भी सुतूनदार हॉल, दालान और बड़े-बड़े दर्वाजे बनाए जाने लगे, पल्लव और चोल मंदिर, मंदिरों से वाबस्ता इस्वने तामीर के मुक्तलिफ मरहलों की शांदार मिसालें पेश करते हैं Dravida, Dravidian The term is used to denote one of the four major language families of India. The Dravidian languages are largely spoken in the four southern states of Tamil Nadu, Karnataka, Kerala and Andhra Pradesh. The term is also used in reference to the cultural grouping of the states south of the Vindhyas. During the British period, a movement which had been launched in the Madras Presidency to demand self-respect for the Dravidian people under the leadership of E. V. Ramaswami Nayakar is widely known as the Dravidian Movement. Page 46 Dravid Dravid इस शब्द का प्रयोग भारत के चार प्रमुक भाषा परिवारों में से एक के लिए होता है. दरवड भाषाएं दक्षण के चार राज्यों तमिलनाडू, करनाटक, केरल और आंध्र प्रदेश में बोली जाती हैं. इस शब्द का प्रयोग विंधे के दक्षण में स्थित राज्यों के सांस्कृतिक सम्हू को दर्शाने के लिए भी किया जाता है. ब्रिटिश शासनकाल में एवी रामस्वामी नायकर के नेत्रित्व में दरवड लोगों के लिए आत्म सम्मान की मांग करने के उद्देश से मदरास प्रेजिडेंसी में जो आंधोलन चलाया गया था, उसे व्यापक रूप से दरवड आंधोलन कहा जाता है. दरवड, दरवडी, इस इस्तिला का इस्तिमाल हिंदुस्तानी जबानों के चार बड़े खांदानों में से एक को बताने के लिए किया जाता है. दरवडी जबाने जयारतर चार जुनूबी रियासतों मसलन, तमिलनाडू, करनाटक, कैरला और आंधर परदेश में बोली जाती हैं. इस इस्तिला का इस्तिमाल विंदिया की जुनूबी रियासतों की सकाफत दरजा बंदी के लिए भी किया जाता है. बरतानवी हुकूमत के दौरान, सूबा मदरास में ईवी रामा स्वामी नईकर की कयादत में, दरवडी लोगों की इजदे नफस के मुपतिले के लिए शुरू होने वाली तहरीक भी उमूमन दरवडी तहरीक के नाम से जानी जाती है. द्वाइता द्वाइता This is a term which refers to a school of Vedanta philosophy. As opposed to a Dvaita Vedanta, it believes in the separateness of the Atman, i.e. individual soul, and the Brahman, i.e. universal soul. This school of philosophy is also referred to as dualism, whereas the Advaita philosophy is called non-dualism. The most well-known exponent of the Dvaita philosophy is Madhava, popularly known as Madhavacharya, who belonged to ca. 13th century CE. However, the earliest evidence of this thought is found in the Mimansa and Naya schools of thought. Dvaita इस शब्द का तात्पर्य वेदान्त दर्शन की एक शाखा से है. अद्वैत शाखा के विप्रीत, द्वैत विचारधारा के अंतरगत, आत्म अर्थात जीवात्मा और ब्रह्म अर्थात परमात्मा को दो अलग-अलग सत्ता माना जाता है. इसलिए दर्शन की इस शाखा को द्वैत वाद भी कहा जाता है, जबकि आत्म और ब्रह्म के अस्तित्व को एक मानने वाली विचारधारा को अद्वैत वाद कहते हैं. द्वैत दर्शन के सबसे प्रसिद्ध प्रतिपादक माधव, जिने सामाने रूप से माधवाचारे के नाम से जाना जाता है, हैं, जो ईसा की तेरवी शताब्दी में हुए थे, किन्तु इस विचारधारा का प्राचीनतम साक्ष, मीमानसा और न्याय दर्शन के सिध्धानतो में पाया जाता है, दुएत, इस इस्तिला से मुराद फलसफाय विदान्त के मकतब फिक्र से है, अदुएत के बरक्स नजरियाए विदान्त के मताबिक, यानि इन्फरादी रूह, भ्रह्मा, अफाकी रूह, एक दूसरे से अलग हैं, इसी वज़ा से फलसफयाना मकतब फि जारिया थे, जिनका तालुक तेरवी सदी से था, बहरहाल, इसी फिक्र की अव्वलीन मिसाल, मिमांसा और नियाय मकतब हाय फिक्र में मिलती है Dwija, it is a Sanskrit word which means twice born. According to the Hindu tradition, when a child is born, that is considered to be his first birth, whereas when he is initiated to a life of learning and spiritual quest, as a mark of which he wears a sacred thread, he is considered to have taken a second birth, that is the spiritual birth, after the attainment of a certain age. Initially, the members of the first three Varnas, such as the Brahmanas, Dakshatriyas and the Vaishyas, were entitled to be initiated into the Vedic studies and hence were referred to as the Dwijas, upon their initiation. However, in later stages, the term came to be associated with the male Brahmanas only, who were required to be initiated to perform religious duties. Dwij, ये एक Sanskrit चब्द है, जिसका अर्थ है, दो बार जन्म लेने वाला. Hindu परमपरा में, मा के गर्भ से पैदा होने को बच्चे का पहला जन्म माना जाता है. और फिर एक निश्चित आयू प्राप्त करने पर, जब उसका उपनयन संसकार करके, उसे विद्याधेयन तथा आध्यात्मिक ज्यान की प्राप्ती के लिए विद्यार्थी जीवन में प्रवेश कराया जाता है, तब उसका दूसरा जन्म अर्थात आध्यात्मिक जन्म हु उन्हें ही द्विच कहा जाता था। किन्तु आगे चलकर इस शब्द का प्रयोग उन ब्रहमन पुरुशों के लिए ही किया जाने लगा जो धार्मिक कृत्यों को संपन्न करने के लिए शिक्षित किये जाते थे। प्रयोगी का आगाज और बतोरे निशान मुकदस धागा बांता यानि संकरा की रसम अदा करता है उसकी दूसरी पैदाईश यानि रूहानी पैदाईश तसवर किया जाता है। जिसकी मझभी फराइश के अदाईगी के लिए जरूरत थी। Letter D of Trilingual Dictionary of History for Schools ends here. Read by Suchitra Gupta and Mohamad Saad Trilingual Dictionary You were just listening to this presentation Project Coordination Rajesh Nimesh Subject Coordination Dr. Shima Shukla Ojha Project Advise Dr. Bharti Kaushik Technical Coordination Batilang Lindo Assistance in Production Tanu Gupta Framework Advise Ajit Horo Production Coordination Vandana Arimardhan Produced and Directed by Vimlesh Chaudhary And this presentation is brought to you by CIET-NCERT New Delhi, India To be continued... Proop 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 Proop